corona वायरस को लेकर अखबार भी संक्रमण के चपेट में आता है, ऐसे अफवाहों का बाजार गर्म था, जिसके चलते पाठकों को अखबार नहीं पहुंच पाता था। लेकिन 1 अप्रैल से अखबार पाठकों तक पहुंचाए जाएंगे, ऐसी जानकारी विदर्भ डेली न्यूज़पेपर के अध्यक्ष श्री कृष्ण चांडक इन्होंने दी है। आइए डालते हैं इस खबर की ओर एक नजर।
Vidarbha daily news paper association के अध्यक्ष श्री कृष्ण चांडक ने कहा कि बुधवार से सभी अखबारों का नियमित रूप से वितरण शुरू होगा। उन्होंने कहा कि corona वायरस के संक्रमण को लेकर फैलाई जा रही अफवाहों पर नागरिकों ने ध्यान नहीं देना चाहिए। अखबार हमेशा से सुरक्षित था, इस संक्रमण के समय भी वह पूरी तरह से सुरक्षित है। विदर्भ डेली न्यूज एसोसिएशन की ओर से ये कहा गया है कि पिछले कुछ दिनों से अखबारों का वितरण प्रभावित हो रहा था, लेकिन अब सभी अखबारों का वितरण बुधवार 1 अप्रैल 2020 से नियमित रूप से शुरू किया जाएगा। श्री चांडक ने बताया कि VDNA की ओर से समाचार पत्रों का वितरण करने वाले एजेंट और हॉकर्स के लिए सैनिटाइजर, मास्क और पहचान पत्र उपलब्ध कराए गए हैं। मंगलवार से ही इसका वितरण शुरू किया गया है, जो आगे भी जारी रहेगा। श्री कृष्ण चांडक ने सभी पाठकों से अपील की है कि वे अखबारों के वितरण में सहयोग करें। इस संक्रमण के काल में तेजी से अफवाहें फैल रही है, ऐसे में विश्वसनीय खबरें और सूचनाओं के लिए अखबारों का प्रकाशन होना और उसका वितरण किया जाना बेहद जरूरी हो गया है। पाठकों का सहयोग मिला तो ये काम और आसानी से पूरा हो सकता है। उल्लेखनीय है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी अखबारों को पूरी तरह से सुरक्षित बताया है। साथ ही ये भी कहा गया है कि अखबारों के माध्यम से corona वायरस का संक्रमण फैलने की बात कोरी अफवाह है।
गत कुछ दिनों से विदर्भ के सारे अखबार वितरित नहीं हो रहे हैं। corona का जो महाभयानक संकट है, इसके कारण 31 तारीख तक, मतलब आज तक, इन अखबारों का वितरण नहीं हो पा रहा था। किंतु कल 1 तारीख से सारे अखबार विदर्भ के प्रकाशित हो गए, वितरित होगा और उसकी सारी व्यवस्था VDNA की तरफ से हम कर रहे हैं। VDNA के चेयरमैन के नाते हमारा ये कर्तव्य है कि हमारे जो वितरक बंधु है, हमारे जो हॉकर्स है, उनकी पूरी सुरक्षा करना हमारा दायित्व है। इसलिए उन्हें सैनिटाइजर, मास्क, उनकी पहचान पत्र तथा पुलिस द्वारा संरक्षण, ये सारी बातें हम कर रहे हैं। और कल सुबह से इन सब बातों के कारण सुरक्षित वातावरण में अच्छे प्रकार से इसका वितरण होगा, ऐसी मुझे आशा है। हमारे वितरक बंधु जो है वो काफ़ी संशय उनके मन में है, किंतु उन्होंने किसी प्रकार से इस पर डरना नहीं चाहिए, ये पहली बात है। हमारे जो अखबार के जो हमारे पाठक है, उन्होंने भी WHO का जो रिजल्ट है, ये अखबारों से कुछ भी होता नहीं, अखबार ये सुरक्षित है, उन्होंने इसकी गवाही दी है। तो इसलिए किसी ने भी अपने अखबार पढ़ना नहीं छोड़ना चाहिए। और कल से जो उनके पास अखबार आएगा, नहीं आता है कल से, तो हर अखबार की व्यवस्था है, उन्होंने व्यवस्था की है, वहाँ कॉन्टैक्ट संपर्क करें, उनसे मिले और अखबार की अपनी जो आदत है वो डाले। बिना चाय के साथ में अखबार पढ़े बिना किसी का दिन की अच्छी शुरुआत नहीं होती। इसीलिए आप सबको मेरी शुभकामनाएं हैं। कल सुबह से फिर से हम आपकी सेवा में हाजिर हैं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।